ये जैसलमेर है। यहाँ लोगों का जीवन काफ़ी कठिन है। भूजल स्तर 500 फुट नीचे है और पानी खारा है। यहाँ कोई नदी नहीं है और बारिश न के बराबर होती है, लेकिन ये लोग जल संरक्षण करना अच्छे से जानते हैं। जैसलमेर जल संरक्षण की सबसे बड़ी भारतीय प्रयोगशाला है। यहाँ जल संरक्षण पुस्तकों का नहीं, परंपरा का विषय है। इन लोगों ने जल संरक्षण कॉलेजों और पुस्तकालयों से नहीं बल्कि प्रयोग से सीखा है। इसलिए यहाँ जल संरक्षण के नारे नहीं लगाए जाते, बल्कि जल संरक्षण किया जाता है। ये जैसलमेर की गड़ीसर झील है। इस झील का निर्माण आज के 800 साल पहले राज और समाज ने मिलकर किया था। इस झील के बिना जैसलमेर शहर की कल्पना भी नहीं की जा सकती। इस झील में बारिश का पानी इकट्ठा होता है। सुप्रसिद्ध पर्यावरणविद अनुपम मिश्र ने अपनी पुस्तक राजस्थान की रजत बूंदे में लिखा है कि यहाँ के लोग बारिश को इंच और सेंटीमीटर के रूप में नहीं नापते। उनके लिए बारिश की ये बूंदें रजत बूंदें हैं, यानी कि चांदी की बूंदें, जितना समेट लो काम आएंगी। इस झील के मुख्य द्वार को टीलों की पोल कहते हैं। ये स्थानीय जैसलमेरी पीले पत्थरों से बना हुआ वास्तुकला का उत्कृष्ट नमूना है। इसका निर्माण टीलो नाम की एक परोपकारी नृत्यांगना एवं गणिका द्वारा कराया गया था। इस झील का आगौर यानी कैचमेंट बहुत बड़ा है और इसमें पूरे साल पानी रहता है। आज के 30-40 साल पहले तक ये झील जैसलमेर की सबसे प्रमुख जल स्रोत थी। फिर बाद में सरकार द्वारा इंदिरा गांधी नहर एवं ट्यूबवेल जैसी चीज़ें आ गईं। आज इस झील की उपयोगिता कम होती जा रही है। ये पहले जितनी साफ सुथरी भी नहीं रही है और लोगों का इससे लगाव भी कम होता जा रहा है। लेकिन गिरते हुए भूजल स्तर और जलवायु परिवर्तन की अनिश्चितता के कारण ऐसी झीलों का महत्व आने वाले समय में तेज़ी से बढ़ेगा। आज भी जैसलमेर जैसी जगहों पर झीलें ही जलापूर्ति का सबसे सही, सस्ती और सशक्त माध्यम है। इसलिए ये बेहद ज़रूरी है कि ऐसी झीलों को बचा कर रखा जाए, इसे लोगों का लगाव पैदा किया जाए और इसे उपयोग में लाया जाए। ये हमारी जल संरक्षण की परंपरा का जीता जागता शानदार नमूना है। तो ये थी आज की हमारी ग्राउंड रिपोर्ट। आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं।